बड़ी खबर आ रही है विनेश फोगाट को ही लेकर विनेश फोगाट के मेडल पर सवाल उठ गया है और उलम्पिक में विनेश फोगाट को अयोग्य घोशित कर दिया है आखिरकार वजह क्या है इस बारे में अपडेट आना बाके है लेकिन ये बड़ी खबर आ रही है वि और उन्होंने मेडल अपने नाम कर लिया था लेकिन इसी बीच ये बड़ी खबर की ओलंपिक में विनेश फोगाट अयोग्य घोशित हो चुकी है इससे पहले हमने आपको बताया कि किस तरीके से पैरिस में उन्होंने इतिहास रचा लेकिन अब ये एक दुखत खबर आ रहे है कि विनेश फोगाट के मेडल पर सबाल उठ गए है से वज़न से 100 ग्राम अधिक उनका वज़न निकला है और यही वज़ा है कि उन्हें अब पैरिस उलम्पिक में अयोग्य घोशित कर दिया है हाला कि क्या पूरा क्राइटीरिया है क्या हुआ इस पर अबडेट आना बाकि है लेकिन ये बड़ी खबर आ रहे है पैरिस उलम्पिक दोहजार चौबिस से भारत के लिए बड़ी खबर कि विनेश फोगाट को अयोग्य घोशित कर दिया है हमारे सायोगी विमल हमारे साथ जूड़ चुके हैं विमल ये क्या क्राइटीरिया है जिसकी वज़़े से अयोग्य घोशित हुई वेट केटेग्री है ना 50-50 किलोग्रम वेट केटेग्री मन को इससा लेना था तो वेइंग इन हुआ है उसका रिजल्ट बाद में आया है हंड़ेट क्राम कहा जा रहा है कि ओवर है मैंने कोचिस से बात की है या मैंने जो उनसे जोड़े वे लोग है उन सबसे बाकित की है और तकरीबन ये कंफर्म है कि उनको डिस्कौलिफाइड किया गया है यह भी बात सही है कि इन्मिन में रेस्लिंग फेडरेशन जो है वो बातित करने की कोशिश कर रहा है संजे सिंग जो प्रेसिडेंट है वो आयोसी से मिल रहा है जो कोच है विरेन नहीं गया है कि जो उनको मुकाबला खेला है साइमें मुकाबला सारा से अमेरिका की वो मुकाबला अभी भी लिखा नहीं गया है ऑफिशली आप चाहे तो कह सकते हैं कि अभी तक जो आयोसी का इंफॉमिशन है वहाँ पे पॉइंट वन परसंट की गुंजाइश बाकी है लेकिन आयोए में भातियो ने जो जिसकर हमें भेजा है अभी अभी जैसे हम बासित कर रहे हैं उनका आया है वो मेंसे वो कह रहे है कि मतलब डिस्वरिफाई हो गए है विनेश को प्रैवेसी मेंटेन करने के लिए उनको त अभी जारी को हराया है सबसे पहले राउंड में यह वो ओलंपिक की वन अफ दबिगेस्ट कमबाक स्टोरी मानी जा रही है जिस तरीचे से वह वापत रहती है और उनको वेट इस वेट के टेगरी में वह आना महीं नहीं चाहती थी लेकर उनको को क्वालिफाई ही उन्हों में इसके थू किया था तरेपन के रोग्राम में नहीं कर पाई वहां पे काफी सारा कॉम्लिकेशन और इस वेट के टेगरी में मतलब आपको समझें तक्रीबन पास किलोग्राम आप चार साल बजन घटा कर आप इस वेट के नहीं रहते और यह पज़क्त मुझे तो हाथ से जाता वाला जना आना आई सिर्से रिकन prov मंघल सिल्वर मेडल है वह पक्या है या सिर्फ फाइनल के लिए जब बजन तोला गया उसमें स्व घर विआ इस लेंटार इसक्वड़ाई हो रही है अगर यह खबर सही है अगर वो मैच ऑन होता है अगर वो मतलब बाचीज चल रही है उसकी गुंजाईश अपील होगा अगर वजन ज्यादा है तो फिर यह पदक हाथ से जदा वह नजर आता है विमल क्या नियम क्या कहते हैं कि कुछ ग्राम वजन भी ज्यादा नहीं होना चाहिए बिल्कुल आव एक वेट कटेगरी है अगर आप 50 किलो ग्राम में खेल रहा हैं तो 50.1 नहीं हो सकता है 50.50 किलो ग्राम और 100 ग्राम का वजन हो गया कि आप अगले बेट में चले गए इसके लिए जो खिलाडी है वो दो दिन परे से जो ट्रीशन यह है कि जब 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 जाता है तो अपना बेट किलो थोड़ासा 2-3 किलो पढ़ागे उनका बढ़ा हुआ हो जो लास्ट ये लास्ट बो तीन निन है उसमें उसमें को कम करने की ज़रोत हो ठीये काफी पानी पीना खाना ख झाल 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 झाल